इस वीडियो में हम देखेंगे गुलाम वंश के बारे में। गुलाम वंश के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जो जानकारी है वो हम देखते हैं यहाँ पर। जैसे हम देखें, गुलाम वंश को हम कहते हैं मामलुक वंश। मामलुक वंश भी हम कह सकते हैं। गुलाम वंश कोई मामूली वंश नहीं है, इसलिए हम कहेंगे इसको मामलुक वंश भी कहते हैं। गुलामों के लिए मामलुक जो शब्द है वो कौन था? कुरानिक शब्द था, यानी कुरान से लिया गया शब्द था ये मामलुक, ये गुलाम वंशों के लिए लिया गया था। और गुलाम वंश ने जो शासन किया 1206 से 1290 ईस्वी तक गुलाम वंश ने दिल्ली पर शासन किया है। अब इनके जो शासन के क्रम हैं वो भी यहाँ पर दे रखे हैं कि भाई 1206 से 1210 तक कुतुबुद्दीन ऐबक ने शासन किया है। फिर कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में आ जाते हैं आराम करने के लिए आराम शाह, और आराम शाह सिर्फ एक ही साल आराम करते हैं 1210 से 1211। फिर आ जाते हैं इल्तुतमिश। इल्तुतमिश है वो 1211 से 1226 तक, यानी कि हम कह सकते हैं 25 साल तक शासन करते हैं इल्तुतमिश, 25 ईयर तक शासन करते हैं। उसके बाद में आते हैं रजिया अल-दीन। रजिया अल-दीन है ये बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस यानी चार साल ही शासन करते हैं। उसके बाद में आता है मुइजुद्दीन बहराम, तो बहराम बहरा हो गया दो साल में ही, तो बहराम जी हैं दो साल में बहरे हो जाते हैं, दो साल ही शासन करते हैं। फिर अलाउद्दीन मसूद है, अलाउद्दीन मसूद है वो चार साल शासन करते हैं बारह सौ बयालीस से बारह सौ छियालीस तक। नसरुद्दीन मोहम्मद है ये बारह सौ छियालीस से बारह सौ छियासठ तक शासन करते हैं। फिर गयासुद्दीन बलबन जो कि इम्पोर्टेंट है, बारह सौ छियासठ से बारह सौ अट्ठासी तक ये शासन करते हैं गयासुद्दीन बलबन। और एक है मोइजुद्दीन मोहम्मद केकाबाद, ये बारह सौ छियासी से बारह सौ नब्बे तक शासन करते हैं। यानी गुलाम वंश का जो शासन है बारह सौ छियासी बारह सौ नब्बे ईस्वी तक चलता है। अब उनके शासनकाल की अगर हम बात करें, जैसे कि कुतुबुद्दीन ऐबक का जो शासनकाल है वो अलग रहा है, इल्तुतमिश है, रजिया सुल्तान है और मैं मसूद शाह है, इनके अगर शासनकाल की बात करें तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने शासनकाल में क्या किया है, इंपॉर्टेंट काम क्या किए हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक का शासनकाल रहा है बारह सौ छः से बारह सौ दस तक। कुतुबुद्दीन ऐबक है बारह सौ छः ईस्वी में दिल्ली के ये पहले सुल्तान बने थे कुतुबुद्दीन ऐबक, और वे घुरीद प्रदेशों के प्रभारी थे। जो घुरीद प्रदेश थे दिल्ली में उनके प्रभारी थे कुतुबुद्दीन ऐबक, और बाद में मामलुक वंश के द्वारा शासित दिल्ली सल्तनत के वो शासक बने थे। इनका जो शासनकाल है 25 जून 1206 से 1 दिसंबर 1210 तक इनका शासनकाल रहा है। और इन्होंने जो कुतुबुद्दीन ऐबक है, इन्होंने दिल्ली में कुतुब मीनार की स्थापना के लिए जाना जाता है। यानी कुतुब मीनार की अगर स्थापना के बारे में पूछा जाए किसने की, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की स्थापना की थी। और मामलुक वंश को हम दास वंश भी कहते हैं। ये दिल्ली सल्तनत का पहला वंश था मामलुक वंश, जिसे हम दास वंश भी कहते हैं। दूसरा आता है इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के बारे में देखें हम, 1211 से 1236 तक इल्तुतमिश हैं, शासन करते हैं। और इन्होंने दिल्ली में कुतुब मीनार जो है उसका निर्माण पूरा किया था। स्टार्ट तो किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, लेकिन इल्तुतमिश जी हैं, ये दिल्ली में कुतुब मीनार के निर्माण को पूरा करते हैं। और इन्होंने अपनी जो राजधानी है उसको लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित किया था। कुतुबुद्दीन जो इल्तुतमिश है, ये पहले राजधानी थी लाहौर लाहौर से राजधानी को ले आते थे दिल्ली। और इल्तुतमिश की मंगोल नीति ने भारत को चंगेज खान के प्रकोप से बचाया था। तो इल्तुतमिश की एक नीति थी, अच्छी वाली नीति, मंगोल नीति, और उसी नीति की वजह से भारत क्या है, चंगेज खान के प्रकोप में जाने वाला था, लेकिन भारत चंगेज खान के प्रकोप में नहीं बचा, यानी कि गया नहीं, बच गया। तो भारत को चंगेज खान के प्रकोप से बचाने वाली जो नीति है वो मंगोल नीति है, जो इल्तुतमिश के द्वारा अपनाई गई थी। फिर आती है रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान है, ये महिला थी और भारत की पहली महिला शासक थी रजिया सुल्तान। 1236 से 1240 तक इन्होंने शासन किया है। उनका कार्यकाल जो है वो विद्रोहों से भरा हुआ था और 13 अक्टूबर 1240 के उनके परिजनों ने ही उनकी हत्या कर दी थी। फिर आते हैं मसूद शाह। मसूद शाह जो है 1242 से 1246 तक शासन करते हैं। अलाउद्दीन मसूद वंश के सातवें सुल्तान थे। जो मसूद शाह है आ, तो हम कह सकते हैं अलाउद्दीन मसूद वंश के ये सातवें सुल्तान थे। उनके पास सरकार के भीतर बहुत कम वास्तविक अधिकार या प्रभाव थे। यानी सरकार में जो काम कर रहे थे मसूद शाह तो उनके पास में बहुत ही कम अधिकार थे और उनका प्रभाव भी कम था। वह प्रमुखों के लिए कठपुतली के रूप में अधिक थे, यानी वो कठपुतली का काम करते थे, उन्होंने खुद शासन इतना ज़्यादा नहीं किया है। इसके बजाय मसूद शाह जो है मनोरंजन और शराब के अपने शौक के लिए बदनाम भी हो गए थे, क्योंकि मनोरंजन के लिए साधन ढूंढते रहते थे, शराब पीते रहते थे, तो इसके लिए वो मर, क्या है, बदनाम होके रखे थे मसूद शाह जी, एकदम मसूद मसूल हो रखे थे। और उनके पूर्ववर्ती की तरह उन्हें अक्षम और बेकार यहाँ पर माना गया। फिर आ जाते हैं गयासुद्दीन बलबन। गयासुद्दीन बलबन को गुलाम वंश का महान शासक बताया गया है। अब क्यों बताया गया है महान शासक? बलबन ने रईसों पर अपनी श्रेष्ठता साबित करने के लिए कठोर अदालती अनुशासन और पाइवोस पाइवोस क्या होता है? सुल्तान के चरणों को साष्टांग प्रणाम और चुंबन नामक एक नई रीति रिवाज की शुरुआत की थी, ताकि वो रईसों पर अपनी श्रेष्ठता साबित कर सके। और पाइवोस जो है, पाइवेस क्या होता है? पाइवोस होता है साष्टांग हम दंडवत प्रणाम करते हैं किसी को, तो सुल्तान के चरणों में साष्टांग प्रणाम करना पड़ता था, जो प्रणाम करते थे और चरणों का चुम्बन लेते थे। ऐसी रीति रिवाज उन्होंने शुरू किया ताकि वो अपनी जो श्रेष्ठता है रईसों के सामने साबित कर सके। उन्होंने चालीसा तुर्की रईसों की शक्ति को तोड़ दिया, जो राजशाही के लिए वास्तविक करता थे। तो राजशाही जो है उसके लिए वास्तविक खतरा थे तुर्की रईस और चालीसा दल जो थे, तो उनको यहाँ पर तोड़ दिया है उन्होंने। और उनका मकबरा जो है, गयासुद्दीन बलबन का मकबरा है, वो मेहरौली दिल्ली में स्थित है, गयासुद्दीन बलबन का मकबरा।
तो इस तरीके के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।